राधे कृष्णा फ्रेंड्स, welcome करते हैं अपने यूट्यूब चैनल cute kanha ji में। तो आज हम अपने ठाकुर जी के लिए बनाएँगे makar Sankranti special, basant panchami के स्पेशल काइट वाली ड्रेस। तो उसके लिए मैंने बकरम का पीस लिया है और जो भी आपके साइज़ के ठाकुर जी हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको फैब्रिक एंड उसी साइज़ का आपको बकरम कट करना है। ये मैंने ली है स्क्वायर साइज़ में, तो आप कोई भी साइज़ का कट कर सकते हो। जैसे कि मैंने ये ड्रेस बनाई है दस जो है छः नंबर के कान्हा जी के लिए, तो मैंने टोटल दस इंच का स्क्वायर कट किया है। दस इंच लेंथ है, दस इंच विड्थ है, ठीक है। उसके बाद दस इंच का ही मैंने सेम साइज़ का ये वाला पीस कट कर लिया है। और उसके बाद हम जो टेल होती है काइट की, वो किस तरह से मतलब कट करेंगे, आप उसको ध्यान से देखिए। जैसे कि ये वाला मैंने दस बाय दस इंच का एक फैब्रिक ले लिया है, उसको हम कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे और उसको हम कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे। मीन्स एक फैब्रिक को मैंने दोनों डायगोनल से फोल्ड कर दिया है। डायगोनल से फोल्ड करने के बाद हमने ये, क्योंकि एक दो तीन चार, चार पार्ट्स इसके बन जाते हैं, तो हमने एक कोई सा भी पार्ट निकाल लेना है, क्योंकि चारों साइड्स जो चारों पार्ट्स हैं वो बराबर हैं। तो इस तरह से हम उसके टेल के लिए एक साइड का कोई भी एक पार्ट निकाल लेंगे। ये हमारा अलग से एक पीस रहेगा और एक पीस एक्स्ट्रा से हमने बुकरम का कुछ इस तरह से स्क्वायर का ही फोल्ड करके निकाल लेना है। तो ये मैंने उसका भी पीस निकाल लिया और इसी सेम जो है साइज़ का हमने फैब्रिक भी कट कर लेना है, जो कि मैंने येलो सनील के फैब्रिक के अंदर कट कर लिया है। अभी मेरा प्रोसेस क्या है कि सबसे पहले इसको इस जो है बकरम के साथ पेस्ट करना है, फिर इसको टेल को इसके साथ पेस्ट करना है। तो ये दोनों जो है प्रोसेस मैं फटाफट से कंप्लीट कर लेती हूँ। तो इस तरह से फटाफट से हम जो है इसको कंप्लीट करेंगे। तो जैसे ही ये वाला जो है फैब्रिक मैं इस पर पेस्ट कर देती हूँ और टेल का फैब्रिक टेल की बुकरम पे पेस्ट कर देती हूँ। तो जैसे ही मैंने इन दोनों को पेस्ट कर लिया है, उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक मल्टी कलर की लेस, जो कि आपको मार्केट में से आसानी से मिल जाएगी। अदरवाइज आपके घर में कोई भी टाइप की इस टाइप की टेसल्स वाली लेस पड़ी हुई है तो आप उसको लगा सकते हो। तो सभी बाउंड्रीज के ऊपर, सिर्फ मैंने इसको बाउंड्रीज के ऊपर अटैच करना है। तो यहाँ पे, यहाँ पे और चारों साइड्स में मैंने इसको फटाफट से लगा लेना है। तो ये देखिए, जैसे कि मैंने इसकी बाउंड्री के ऊपर ये वाली लेस लगाई, वैसे ही सेम एज मैंने टेल के ऊपर लगा देनी है। तो फटाफट से ग्लू गन की हेल्प से, अगर आपके पास ग्लू गन नहीं है तो आप फेविबॉन्ड, फेविस्टिक, फेविकोल कोई भी जो है ग्लू ले सकते हो, सुपर ग्लू वगैरह, तो ताकि जिससे जो है करंट जो है आपका पेस्ट हो जाए, क्योंकि सूखने में बहुत टाइम लगता है। अभी विंटर्स का सीजन भी चल रहा है, तो उसकी वजह से आप कोई भी ग्लू ले सकते हो। तो इस वजह से यहाँ पे मैं टेल पे भी कवर करूँगी। उसके बाद हमने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप है हमारा, कुछ इस तरह से इसको डबल फोल्ड करना है सेम जो है विड्थ के ऊपर। तो सेम साइज में इस तरह से डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम निकालेंगे होल, जहाँ पे ठाकुर जी की आएगी वेस्ट, मतलब वेस्ट का साइज आएगा, कमर का साइज आएगा, वहाँ से हम रखेंगे इस तरह से ओपन। तो ये देखिए, ये हमारा हो गया है रेडी। तो अभी मैं आपको ये वाला कंप्लीट करके दिखाती हूँ और जैसे ये वाला कंप्लीट हो जाएगा हमको ने इसको इसके ऊपर ऐड कर लेना है। कुछ इस तरह से ज्वाइंट करेंगे।
तो उसके बाद जैसे ही हमारी टेल रेडी हो गई है यहाँ पे, क्योंकि हम जब जब ठाकुर जी को ड्रेस पहनाएँगे तो कहीं ना कहीं से वो ओपन होनी चाहिए। अगर आपको यहाँ से पूरा कट लगाना है, पूरा लगा सकते हो, अदरवाइज़ आपको सिंपली यहाँ से इतना इतना हमने कट लगा लेना है। और बाकी के जो एरिया के ऊपर हमारे ठाकुर जी की ये वाली जो हमने टेल रेडी की हुई है काइट की, तो वो वाली आ जाएगी। तो उसके पीछे आराम से इस तरह से ग्लू लगाएँगे और इसको इस तरह से पेस्ट कर देंगे। अब ये होगी पेस्ट। अभी मैंने क्या करना है, काइट की स्टिक्स बनानी है। तो स्टिक्स बनाने के लिए सिंपली मैं एक लेस ले रही हूँ, कोई भी आप लेस ले सकते हो, इससे मिलती जुलती जो भी आपके पास अवेलेबल हो। और कुछ इस तरह से यहाँ पे ये वाली जो क्योंकि स्टिक होती है इस तरह से राउंड शेप में, तो इस तरह से हल्की हल्की राउंड में हम इसको ग्लू लगाकर जोड़ देंगे। तो ये वाली एक टेल जो है रेडी हो जाएगी, एक स्टिक रेडी हो जाएगी। तो जैसे ये वाली सर्कल वाली कंप्लीट हो जाएगी स्टिक लगाना, उसके बाद हम यहाँ से स्टिक लगाएँगे एक कुछ इस तरह से। और क्योंकि ये वाली जो स्टिक है हम इसको डबल कर देंगे, क्योंकि यहाँ तक लगेगी, होल है हमारे ठाकुर जी के वेस्ट डालने के लिए, तो इसलिए यहाँ से लेकर हमने यहाँ तक की स्टिक लगाई और एक और स्टिक उल्टा करके लगा देना है, क्योंकि सीक्वेंस में हमारी दोनों साइड से सेम जो स्टिक बन जाएगी। तो कुछ इस तरह से एक स्टिक हम मैंने लगा दी और उसके साथ ही मैंने दूसरी जो स्टिक बना देनी है, लेकिन शेप उसकी रहेगी कुछ इस तरह से, क्योंकि मैंने सीक्वेंस वाली लेस ली हुई है। तो इसलिए यहाँ पे हो गया हमारा ये वाला स्टेप। और उसके बाद मैंने नीचे वाली साइड में भी सेम स्टिक वाला जो है पैटर्न बना देना है। यहाँ पे हल्का सा पैटर्न बनेगा और यहाँ से हल्का सा हमने खुला ही रखेंगे। तो स्टिक्स को बनाने के बाद कुछ इस टाइप का जो डिज़ाइन रेडी हो जाएगा। अभी हमने बैक साइड में वर्क करना है। बैक साइड में हमने क्या करना है, एक स्ट्रिप लेनी है लॉन्ग साइज़ की, जो कि इनके घेरे के अराउंड में अच्छे से आ जाए और हल्का सा उसको स्टार्टिंग से फोल्ड करना है। और इसकी जो मैंने विड्थ ली है वो दो से ढाई इंच तक की आप ले सकते हो। तो यहाँ पे हम ग्लू लगाएँगे पहले अच्छे से और यहाँ पे हल्का सा इसको फोल्ड करेंगे। स्ट्रिप को मैंने फोल्ड किया है, तो कुछ इस तरह से राउंड में मैंने स्ट्रिप को घुमाना है और जो है पूरे के ऊपर कवर करना है। तो अगर आपके पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको आप बाद में कट कर सकते हो। तो इसलिए फटाफट से मैं इसको घुमा लेती हूँ और पूरे के पूरे सर्कल के ऊपर लगा लेती हूँ। तो कुछ इस तरह से हमारी स्ट्रिप जो है पेस्ट हो जाएगी कुछ इस तरह से। और दूसरे एंड से भी हमने हल्का सा इसको फोल्ड कर देना है। तो जब हम इस स्ट्रिप का जो पेस्ट कर लेंगे, इसको हम निकालेंगे दूसरी साइड में सीधा करके, तो इस टाइप से ये वाली जो स्ट्रिप है वो बाहर आ जाएगी। और यहाँ पे हमने डालनी है लटकन वाली डोरी, जिसमें कि आप जो गोल्डन या सिल्वर कोई भी कलर की डोरी ले सकते हो। अभी जैसे कि हमारी स्ट्रिप जो है वो रेडी होके आ चुकी है इधर वाली साइड से, तो हम इसमें डालेंगे एक डोरी और यहाँ से इसको हल्का से इस तरह से फोल्ड करके और फिर से ग्लू गन की हेल्प से पेस्ट करेंगे। अगर आप ये जो है काम स्विंग मशीन की हेल्प से करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता दिया है। और सिंपली हमने सारी की सारी स्ट्रिप जो भी हमने अभी बैक साइड से इधर को निकाली है उसको मैंने सिंपली पेस्ट कर देना है। तो कुछ इस तरह से सिंपली मैं पेस्ट कर दूंगी। तो ये एक जो है वेस्ट बेल्ट जो है बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे तो ये पूरी पूरी स्ट्रिप रेडी होने के बाद मैंने ले ली है कुछ मिरर लेस के पैचेस। ये वाली जो कुछ इस टाइप की मेरे पास लेस पड़ी हुई थी तो इसके मैंने पैचेस कट कर लिए हैं अलग अलग ताकि हमारी जो काइट वाली ड्रेस और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाए। और इन जो पैचेस को मैंने कट किया है, उनको फैला दिया है कुछ इस तरह से। और यहाँ पे चार पैचेस को मैंने टेल पे भी फैला दिया है, दो पैचेस को मैंने यहाँ पे लगा दिया और चार पैचेस मैंने यहाँ पे लगा दिए। तो फटाफट से मैं इन सबको पेस्ट कर लेती हूँ। तो जैसे ही पेस्ट करूँगी तो हमारी ये वाली काइट वाली सुंदर सी ड्रेस बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आप इसमें के बीच में कोई भी स्टोन लेस वगैरह लगाना चाहते हो तो आपकी चॉइस है। आप इसको और ज़्यादा हैवी लुक जो है दे सकते हो इसके ऊपर लगाकर। अदरवाइज़ जो है सिंपल सोबर makar Sankranti और basant panchami के स्पेशल आपके लिए काइट ठाकुर जी के लिए जो है काइट ड्रेस रेडी हो चुकी है। तो कैसे लगी आज की आपको वीडियो? होप्स हो कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नए आइडिया के साथ। राधे राधे दोस्तों।